मुझे पहले दिन से ये लग रहा था कि शायद कांग्रेसी जो मठाधीश लोग यहाँ बैठे हुए हैं, मठाधीश मुझे नहीं चाहते हैं। और ये सिर्फ ये सिर्फ बेईमानी अपने लिए नहीं करते हैं, कांग्रेस पार्टी के लिए करते हैं, कांग्रेस पार्टी से बेईमानी करते हैं। आप अपने बारे में बताइए, आपने स्टेट यूनिट ने पिछले पाँच वर्षों में कौन सा काम किया?
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता ऋषि मिश्रा जी आज कांग्रेस पद से इस्तीफा दे दिए हैं। आइए जानते हैं सर, क्या वजह रही कि आप कांग्रेस पद से इस्तीफा दे दिए?
ये एक दिन की बात नहीं है। मैं जब कांग्रेस पार्टी तीन साल पहले ज्वाइन किया था तो मैंने सोचा था कि जिस पार्टी ने हम लोगों के लिए इतना किया, मान सम्मान दिया, बाबा ने कांग्रेस पार्टी के लिए इतना किया, बाबा एक्चुअली में हमारे परिवार ने कांग्रेस पार्टी के लिए खून पसीना दिया है, जान तक दी है कांग्रेस पार्टी के लिए। तो आज कांग्रेस को हम लोगों की ज़रूरत है और मैं उस सोच का हूँ कि समाज के हर एक वर्ग को साथ में लेके हम कैसे चले, मैं उस सोच का व्यक्ति हूँ। तो मैंने सोचा कि कांग्रेस पार्टी को चल के कांग्रेस में कुछ काम किया जाए, कांग्रेस को मजबूत किया जाए। लेकिन जब मैं कांग्रेस पार्टी में आया तो मुझे पहले दिन से ये लग रहा था कि शायद कांग्रेसी जो मठाधीश लोग यहाँ बैठे हुए हैं, मठाधीश मुझे नहीं चाहते हैं। मुझे स्टेट यूनिट जो है, हमारा जो स्टेट यूनिट है, ये लोग मठाधीश लोग हैं, ये लोग मठाधीश लोग बेईमान लोग हैं और ये सिर्फ ये सिर्फ बेईमानी अपने लिए नहीं करते हैं, कांग्रेस पार्टी के लिए करते हैं, कांग्रेस पार्टी से बेईमानी करते हैं, अपने अलायंस पार्टनर के साथ बेईमानी करते हैं, जनता के साथ बेईमानी करते हैं।
ये मठाधीश कौन लोग हैं?
इनको कांग्रेस कैसे मजबूत हो उनसे उससे इन लोगों को मतलब नहीं है, ये कैसे मजबूत रहे, इनका घर कैसे चलता रहे, इनको उससे मतलब है। आम कांग्रेसी वर्कर, आखिर में एक आम कांग्रेसी वर्कर एक कांग्रेस पार्टी कैसे आगे बढ़े, उसकी उनको कोई चिंता नहीं।
आगे की आपकी रणनीति क्या होगी सर?
मैं अपने लोगों के बीच में जाऊंगा, जनता के बीच में जाऊंगा। हमारे लोग हैं, हमारा क्षेत्र है, हम अपने क्षेत्र में काम करेंगे, जो वो कहेंगे वही करेंगे। और एक चीज़ और समझ लीजिए, आज के दिन आज आप कांग्रेसी के पास जाइएगा किसी स्पोक्स पर्सन के साथ, उनका एक लाइन होगा, अरे उनको तो बड़े लोग हैं, उनको एमएलए का टिकट नहीं मिला, अरे एमएलए का टिकट नहीं मिला तो डेढ़ साल पहले ही छोड़ते, आज क्यों छोड़ रहे हैं? आप अपने बारे में बताइए, आपने स्टेट यूनिट ने पिछले पाँच वर्षों में कौन सा काम किया? एआईसीसी का जो भी कार्यक्रम होता है उसको छोड़ के कौन सा काम किया? शून्य बट्टा शून्य। तो मुझ पर ब्लेम मत करिए, हम तो हाई कमांड से बोलेंगे कि आप यहाँ पर प्रियंका जी को भेजिए, बोलिए कांग्रेस संभालें, इन लोगों से संभालने वाला नहीं है, बेच खाएगा कांग्रेस को ये लोग।
तो आगे आपको यदि आला कमान बोले तो फिर से आप कांग्रेस में जाइएगा या फिर विपक्षी जो पार्टी?
मैं किसी के कहने पे कहीं नहीं जाऊंगा, इलाका में हमरे बाबूजी बोलेंगे कहीं जाने के लिए हम नहीं जाएंगे।
बाबा के जो चाहने वाले लोग हैं मिथिलांचल में, वो जो चाहेंगे वहाँ हम जाएंगे। हम हम क्या कहाँ जाएंगे, क्यों जाएंगे? राजनीति करने का मतलब थोड़ी है कि हम कोई पार्टी चले जाएं। लोगों का काम करेंगे, लोगों के बीच में रहेंगे, जो मन की बात होगा ईमानदारी से वो बोलेंगे, बोलते रहेंगे, करते रहेंगे।
तो आपने स्पष्ट रूप से सुना, ये राजनीति तो करेंगे लेकिन लोगों की सेवा करेंगे, किसी पार्टी में अभी नहीं जा रहे हैं। और भी आप अपडेट के लिए बने रहें dtv bharat के साथ। धीरेन्द्र कुमार, पटना।